हेलो गाइस, आज हम पढ़ने जा रहे हैं MPS IGNOU 001 का टॉपिक टू, जो कि प्रीवियस एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। यह है प्रश्न टू, लोकतंत्र के विभिन्न प्रकारों की चर्चा करें। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं, अगर आप इस वीडियो को के notes को परचेज करना चाहते हैं तो आप अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं JOHNACADEMY की ऐप, जहां से आपको ये कोर्स स्टोर के ऑप्शन पे जाकर बहुत से कोर्स दिखाई देंगे, जिसमें से कि आपको दिखाई देगा IGNOU M.A political science का कोर्स, जहां से आप इसको परचेज कर सकते हैं, जिसमें से कि आपको वीडियो प्लस में पीडीएफ notes आपको प्रोवाइड हो जाएंगे। क्योंकि जो भी यूट्यूब पे वीडियो मैं डाल रहा हूँ वो कुछ ही वीडियो आपको मिल पाएगी, बाकी सारी वीडियोस आपको मेरी ऐप JOHNACADEMY की ऐप में मिल पाएगी। तो वहाँ पर JOHNACADEMY की आपको प्ले, प्ले स्टोर पर आप डाउनलोड करें, स्टोर पे जाएं और यहाँ से आपको कई सारे कोर्सेज दिखाई देंगे। तो आप बहुत सारे कोर्सेज को जो आप लेना चाहते हैं देख सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। तो IGNOU हम पढ़ने जा रहे हैं IGNOU M.A pol science MPS first year की वीडियो प्लस में पीडीएफ notes, तो आप यहाँ से परचेस कर सकते हैं। मैं आपको फिर बताना चाहता हूँ कि आपको यह यूट्यूब पे वीडियोस आपको कुछ ही मिल पाएगी, बाकी सारी वीडियोस प्लस में पीडीएफ notes आपको यहीं से ही अवेलेबल होंगे। चलो अब स्टार्ट करते हैं हम अपने टॉपिक टू पर, लोकतंत्र के विभिन्न प्रकारों की चर्चा करें। तो लोकतंत्र का मतलब आपको पता ही है कि जनता का शासन। अब इसके विभिन्न प्रकारों की चर्चा करनी है जो प्रीवियस एग्जाम में पूछा जा चुका है। लोकतंत्र का शाब्दिक अर्थ है लोगों का शासन, लोगों का शासन होता है। प्रजातंत्र शासन व्यवस्था और लोकतांत्रिक राज्य दोनों के लिए प्रयुक्त होता है। प्रजातंत्र बोलो या लोकतंत्र बोलो, बात एक ही है। और ये किसके लिए यूज होता है? लोकतांत्रिक राज्य के लिए यूज होता है ये प्रजातंत्र शब्द। यद्यपि लोकतंत्र शब्द का प्रयोग राजनीतिक संदर्भ में किया जाता है, किंतु लोकतंत्र का सिद्धांत दूसरे समूहों और संगठनों के लिए भी संगत है। लोकतंत्र का सिद्धांत किसके लिए भी संगत है? समूहों के लिए और संगठनों के लिए भी। लोकतंत्र विभिन्न सिद्धांतों को मिलाकर बनता है।
लोकतंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली है जिसके अंतर्गत जनता अपनी मर्ज़ी से चुनाव में आए हुए किसी भी दल को वोट देकर अपना प्रतिनिधि चुन सकती है तथा उसकी सत्ता बना सकती है। ये तो इजी सी बात है, आपको पता ही है लोकतंत्र के अंदर जब चुनाव होते हैं तो जनता अपने फेवरेट प्रतिद्वंदी को, कैंडिडेट को चुनती है और उसको सत्ता में ला खड़ा करती है। लोकतंत्र दो दो शब्दों से मिलकर बनता है, एक है लोक लोक प्लस में तंत्र। लोक का अर्थ होता है जनता का, जनता, और तंत्र का मतलब क्या होता है? शासन। तो लोकतंत्र का मतलब क्या हो गया जो हमने यहाँ पढ़ा, लोगों का शासन या जनता का शासन। अब हम पढ़ने जा रहे हैं लोकतंत्र के प्रकार, जो यहाँ प्रकार के बारे में बात की गई थी। तो लोकतंत्र के प्रकार, लोकतंत्र की परिभाषा के अनुसार जनता द्वारा जनता के लिए जनता का शासन है। लोकतंत्र की परिभाषा के अनुसार लोकतंत्र क्या है? जनता के, जनता द्वारा जनता के लिए जनता का शासन करना क्या है? लोकतंत्र है। लेकिन अलग अलग देश काल और परिस्थितियों में अलग अलग धारणाओं के प्रयोग से इसकी अवधारणा कुछ जटिल हो गई है। पर कई कई जगहों पर क्या हुआ, अलग अलग देशों में लोकतंत्र का प्रयोग, लोकतंत्र की बातों को अलग अलग रूप में पेश किया गया, जिससे लोगों को ज़्यादा वो समझ नहीं आता था। तो थोड़ा बहुत अलग अलग वर्ड्स में ही बोला जाता है लोकतंत्र का मतलब। प्राचीन काल से लोकतंत्र के संदर्भ में कई प्रस्ताव रखे गए हैं, पर इनमें से कई भी, कई कभी क्रियान्वयन नहीं हुए हैं। लोकतंत्र के समय में कई प्रस्ताव तो रखे गए हैं कि इसका मतलब ये रख दो, वो रख दो, पर कभी सफल नहीं हुए। पर तो अब जो है वो यही है कि लोकतंत्र का मतलब क्या है, जनता द्वारा जनता के लिए जनता का शासन। फिर बात आती प्रतिनिधि लोकतंत्र की। प्रतिनिधि लोकतंत्र में जनता सरकारी अधिकारियों को सीधे चुनती है। अब लोकतंत्र के प्रकार में कौन सा पॉइंट है? प्रतिनिधि लोकतंत्र। तो प्रतिनिधि लोकतंत्र कौन सा होता है? जहाँ पर जनता सरकारी अधिकारियों को सीधे चुनती है। प्रतिनिधि किसी ज़िले या संसदीय क्षेत्र से चुने जाते हैं या कई समानुपातिक व्यवस्थाओं में सभी मतदाताओं का प्रतिनिधित्व करते हैं। कुछ देशों में मिश्रित व्यवस्था प्रयुक्त होती है। मिश्रित व्यवस्था तो आपको पता ही होगा, पूंजीवादी व्यवस्था प्लस में साम्यवादी व्यवस्था, जो दोनों को मिलकर बनती है। यानी कि साम्यवादी और पूंजीवादी को मिलकर जो व्यवस्था बनाई जाती है वो मिश्रित व्यवस्था होती है। यद्यपि इस तरह के लोकतंत्र में प्रतिनिधि जनता द्वारा निर्वाचित होते हैं, लेकिन जनता के हित में कार्य करने की नीतियाँ प्रतिनिधि स्वयं तय करते हैं। लोकतंत्र में प्रतिनिधि जनता तो के द्वारा तो निर्वाचित होते हैं, जो लोकतंत्र के अंदर प्रतिनिधि किसके द्वारा चुने जाते हैं? जनता के द्वारा। पर जनता के हित में कार्य करने की नीतियाँ प्रतिनिधि स्वयं तय करते हैं और जनता जिनको चुनती है जो उनके लिए काम करेगी नीतियां, जनता के हित में कार्य करने की नीतियां प्रतिनिधि स्वयं तय करता है। अब ये नहीं है कि जनता ही बनाए बताएगी नीति कौन सी है। प्रतिनिधि जिनको जनता ने चुना था, प्रतिनिधि जन, जिनको जनता ने चुना था वही प्रतिनिधि नीतियों को बनाते हैं लोगों के कार्य के लिए। ठीक है, तो यद्यपि दलगत नीतियां मतदाताओं में छवि, पुनः यानी कि दोबारा चुनाव जैसे कुछ कारक प्रतिनिधियों पर असर डालते हैं। तो ये जो दलगत नीतियां होती है, जो जो भी नीति बनाई जाती है, मतदाताओं में छवि, दोबारा या चुनाव जैसे कुछ कारक प्रतिनिधियों पर असर डालते हैं, जो भी नीतियां बनती है। किंतु समानतः इनमें से कुछ ही बाध्यकारी अनुदेश होते हैं, यानी कुछ ही ऐसी नीति होती है जिसके अंदर वो बाध्यकर होते हैं प्रतिनिधि वो करने के लिए। कई नीतियों को वो जो बनाते हैं उसमें वो काम करते भी नहीं है। आपने देखा भी होगा कि जो नीतियां प्रतिनिधि बनाते हैं आपके क्षेत्र में बोला जाता है कि हम ये करेंगे वो करेंगे, पर वो ऐसा करते नहीं है। इस प्रणाली की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि जनादेश का दबाव नीतिगत विचलनों पर रोक का काम करता है। और इसकी सबसे बड़ी विशेषता क्या है? जनादेश। जनादेश का मतलब जन जहां पर ज्यादा हो जिस देश में, का दबाव नीतिगत विचलनों पर रोक का काम करता है, क्योंकि नियमित अंतरालों पर सत्ता की वैधता हेतु चुनाव अनिवार्य है। अब चुनाव की वैधता के लिए क्या होता है, अगर कोई प्रतिनिधि ढंग से काम नहीं करे तो आप कितने समय में हटा पाते हैं उसको? पांच साल बाद, या मध्यवर्ती चुनावी कुछ कुछ परिस्थितियों में होते हैं। एक तरह का प्रतिनिधि लोकतंत्र है, एक तरह का प्रतिनिधि लोकतंत्र है जिसमें स्वच्छ और निष्पक्ष चुनाव होते हैं। तो प्रतिनिधि लोकतंत्र कौन सा लोकतंत्र है एक तरीके का, जिसमें स्वच्छ या स्वच्छ यानी कि साफ सुथरा और निष्पक्ष यानी यानी कि बिना किसी भेदभाव के चुनाव देखा जाता है। उदार लोकतंत्र के चरित्रगत लक्षणों में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा, कानून व्यवस्था, शक्तियों के वितरण आदि के अलावा अभिव्यक्ति, भाषा, सभा, धर्म और संपत्ति की स्वतंत्रता प्रमुख है। तो हमने यहाँ पढ़ा कि प्रतिनिधि लोकतंत्र कौन सा, जो स्वच्छ हो और निष्पक्ष हो। लोकतंत्र, उदार लोकतंत्र के चरित्रगत लक्षणों में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा, कानून व्यवस्था, शक्तियों के वितरण आदि के अलावा अभिव्यक्ति, भाषा, सभा, धर्म और संपत्ति की स्वतंत्रता प्रमुख है। ये सारी बातें उनमें पाई जाती हैं। अभिव्यक्ति का मतलब बोलने की आजादी, भाषा तो आपको पता ही है, सभा, धर्म, संपत्ति की स्वतंत्रता, ये सारी ये सारी चीजें किसमें आती है? उदार लोकतंत्र में, जो लोगों को मिल पाती है कि अल्पसंख्यकों की सुरक्षा हो रही है, कानून व्यवस्था सही है, शक्तियों का वितरण हो रहा है, अभिव्यक्ति की आजादी मिल रही है, भाषा की मिल रही है, सब।
प्रतिनिधि लोकतंत्र में मिल पाता है। फिर बारी आती है प्रत्यक्ष लोकतंत्र की, सेकंड पॉइंट में डाल दोगे आप प्रत्यक्ष लोकतंत्र। प्रत्यक्ष लोकतंत्र में सभी नागरिक सारे महत्वपूर्ण नीतिगत फैसलों पर मतदान करते हैं। इसे प्रत्यक्ष कहा जाता है क्योंकि सैद्धांतिक रूप से इसमें कोई प्रतिनिधि या मध्यस्थ नहीं होता। सभी प्रत्यक्ष लोकतंत्र छोटे समुदाय नगर राष्ट्रों में हैं। प्रत्यक्ष का मतलब सीधे तौर पर, प्रत्यक्ष का तो मतलब क्या होता है, सीधे तौर पर होता है। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र में क्या होता है, सभी नागरिक सारे महत्वपूर्ण नीतिगत फैसलों पर मतदान करते हैं। ये मेन मेन जो भी पॉलिसियां हैं उन पर वोट डाले जाते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र में, क्योंकि सैद्धांतिक रूप से इसमें कोई प्रतिनिधि या मध्यस्थ तो होता ही नहीं है। सभी प्रत्यक्ष लोकतंत्र छोटे समुदाय नगर राष्ट्रों में है, उदाहरण के लिए स्विट्जरलैंड में। भारत के लोकतांत्रिक सिद्धांत इस प्रकार है। कौन कौन से है भारत के लोकतांत्रिक सिद्धांत? फर्स्ट है संप्रभु। संप्रभु का मतलब है स्वतंत्र स्वतंत्र किसी भी विदेशी शक्ति के हस्तक्षेप या नियंत्रण से मुक्त। सम, संप्रभु का मतलब क्या होता है? स्वतंत्र होना। और उसके बारे में क्या बताया गया? किसी भी विदेशी शक्ति के हस्तक्षेप या नियंत्रण में से मुक्त होना, यानी कि फ्री होना उससे। देश को चल देश को चलाने वाली सरकार नागरिकों द्वारा एक निर्वाचित सरकार है। जो हमने चुनी है सरकार वो क्या है? हमारे द्वारा चुनी गई सरकार है। भारतीय नागरिकों की संसद, स्थानीय निकायों और राज्य विधानमंडल के लिए किए गए चुनावों द्वारा अपने नेताओं को चुनाव करने की शक्ति है। भारतीय नागरिकों की संसद में स्थानीय निकायों और राज्य विधानमंडलों के लिए जो भी चुनाव कराए जाते हैं, हमें क्या है, उनको चुनने की शक्ति है। फिर बारी आती है समाजवादी की। समाजवादी का अर्थ है देश के सभी नागरिकों के लिए सामाजिक और आर्थिक समानता। समाजवादी का मतलब क्या होता है? देश के सभी नागरिकों के लिए सामाजिक और आर्थिक समानता हो। लोकतांत्रिक समाजवाद का अर्थ है विकासवादी, लोकतंत्रवादी, अहिंसक साधनों के माध्यम से समाजवादी लक्ष्यों को प्राप्त करना प्राप्त करना। धन की एकाग्रता कम करने तथा आर्थिक असमानता को कम करने के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। क्या कर रही है सरकार? धन की एकाग्रता के लिए को कम करने के लिए, आर्थिक असमानता को दूर करने के लिए भी सरकार काम करती यही है सामाजिक समाजवाद, जहां पर ना तो सामाजिक भेदभाव हो और ना जहां पर आर्थिक भेदभाव हो, तो उसे कहते हैं समाजवादी। धर्मनिरपेक्ष के बारे में आपको पता ही है, फिर भी मैं बताता हूं आपको।
इसे इसको भी मेंशन करना है। इसका अर्थ है कि धर्म का चयन का अधिकार और स्वतंत्रता, यानी कि धर्म को चुनने की आज़ादी। आपने कई बार देखा होगा, कई अधिकतर लोग किसी किसी धर्म में जाते हुए देखे होंगे, वो उनकी धर्म की आज़ादी है। या किसी भी व्यक्ति को किसी भी धर्म में शादी करते हुए देखा होगा, वो उसके धर्म की आज़ादी है। भारत में किसी को भी किसी भी धर्म का अभ्यास करने या उन सभी को अस्वीकार करने का अधिकार है। भारत सरकार सभी धर्मों का सम्मान करती है और उनके पास कोई आधिकारिक राज्य धर्म नहीं है। भारत का लोकतंत्र किसी भी धर्म को अपमान या बढ़ावा नहीं देता है। ठीक है, तो फिर बारी आती है लोकतांत्रिक की। इसका मतलब यह है कि देश की सरकार अपने नागरिकों द्वारा लोकतांत्रिक रूप से निर्वाचित हुई है। लोकतांत्रिक का मतलब आपको पहले बता दिया था, जनता का शासन, जनता के द्वारा चुनी गई सरकार है। देश के लोगों को सभी स्तरों, संघ हो या राज्य हो या स्थानीय, पर अपनी सरकार का चुनाव करने का अधिकार होता है कि वो संघ में भी चुन सकती है, यानी कि केंद्र में, राज्य में भी अपनी सरकार चुन सकती है, स्थानीय तौर पे भी अपनी सरकार चुन सकती है, जैसे निगम पार्षद को चुना जाना। लोगों के वयस्क मताधिकार को एक आम आदमी एक वोट के रूप में जाना जाता है। लोगों के वयस्क मताधिकार को क्या जाना जाता है? एक आदमी एक वोट, यानी कि क्या कोई एक व्यक्ति दो वोट दे सकता है? नहीं दे सकता। तो एक व्यक्ति को एक ही वोट देने का अधिकार होता है जो वयस्क मताधिकार अधिकारी वाला है। तो मतदान का अधिकार किसी भी भेदभाव के बिना रंग, जाति, पंथ, धर्म, लिंग या शिक्षा के आधार पर दिया जाता है। ना सिर्फ राजनीतिक बल्कि भारत के लोगों लोग सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र का भी आनंद लेते हैं। यहाँ तक कि भारत के लोग राजनीतिक भी अ, लोकतंत्र में जाते हैं, यानी कि चुनाव भी लड़ सकते हैं, वोट भी दे सकते हैं। फिर बारी आती है, सब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी, गणतंत्र का होना। राज्य का मुखिया आनुवंशिकता राजा या रानी नहीं बल्कि एक निर्वाचित व्यक्ति है। राज्य के औपचारिक प्रमुख अर्थात भारत के राष्ट्रपति पांच साल की अवधि के लिए चुनावी प्रक्रिया द्वारा लोकसभा तथा राज्यसभा द्वारा चुने जाते हैं, जबकि कार्यकारी शक्तियां प्रधानमंत्री में निहित होती है। तो मैं सरल शब्दों में आपको बता देता हूं गणतंत्र का मतलब। गणतंत्र का मतलब होता है किसी प्रतिद्वंदी को एक निश्चित समय के लिए चुना जाना। क्या होता है? एक प्रतिद्वंदी को निश्चित समय के लिए चुना जाना, यानी कि किसी भी प्रतिद्वंदी को आप कितने साल के लिए चुनते हो? पांच साल के लिए। तो ये होता है गणतंत्र। और वो भी फिर पांच साल बाद, चाहे वो हारे, मतलब पांच साल बाद शासन चलाने के बाद ही चुनाव होता है, जैसे कि उसको हटाते हुए कि मध्यवर्ती चुनाव भी कई बार करवाए जाते हैं। तो ये था हमारा सेकंड टॉपिक जो कि हमने कवर करा। और मैंने आपको बता दिया है कि ये कुछ ही टॉपिक्स हैं जो आपको यूट्यूब पे अवेलेबल हैं। बाकी आप प्ले स्टोर से John Academy के ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन के टॉप में आपको John Academy की ऐप का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं और अच्छे मार्क्स ला सकते हैं।